नमस्कार दोस्तों, FNN News में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेक इन इंडिया दिशा निर्देशों के तहत आरआरटीएस के लिए 100% ट्रेन सेट भारत में निर्मित किए गए हैं। दिल्ली-मेरठ रैपिड रेल का सपना जल्दी ही पूरा होने वाला है। PM मोदी के उद्घाटन के साथ ही ये विशेष ट्रेन आम नागरिकों को समर्पित कर दी जाएगी। NCRTC के अनुसार यात्रियों की सुविधाओं के लिए ट्रेन सुविधाओं से भरपूर है। अत्याधुनिक डिजाइन के साथ सुरक्षा का खास ध्यान। रैपिड रेल से जुड़े विशेषज्ञों के अनुसार अपने स्लीक और अत्याधुनिक डिजाइन के साथ ये train set रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम से लैस हल्के वजन वाले हैं और automatic train protection, automatic train control और ऑटोमेटिक ट्रेन ऑपरेशंस के साथ संयोजित हैं। रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम इन ट्रेनों की एक महत्वपूर्ण विशेषता है जो ब्रेक लगाने पर बिजली उत्पन्न करती है और यह उत्पादित बिजली ट्रेन सिस्टम ओवरहेड ट्रैक्शन के माध्यम से वापस इलेक्ट्रिक ग्रिड में चली जाती है। प्रवेश और निकास के लिए यात्रियों के लिए अधिकतम स्थान के लिए चौड़े गलियारों के साथ पूरी तरह से वातानुकूलित कोच हैं। टिंट वाले बड़े खिड़की के शीशे बाहर का मनोरम दृश्य दिखाएंगे। एर्गोनॉमिक रूप से डिजाइन की गई two by two transverse seating, overhead luggage rack वाली कुशन वाली सीटें, हर ट्रेन में एक प्रीमियम क्लास कार जो आरामदेह, सुविधाजनक और यूजर फ्रेंडली होगी, जिसमें अधिक लेग रूम, कोट हैंगर के साथ चौड़ी सीटें होंगी और वेंडिंग मशीन की सुविधा से सुसज्जित होगी। दोस्तों, महिलाओं के लिए विशेष रूप से कोच आरक्षित किया गया है। वहीं एनर्जी एफिशिएंट रोशनी आधारित ऑटो नियंत्रण परिवेश प्रकाश प्रणाली भी इस ट्रेन की विशेषता है। सीसीटीवी निगरानी, आधुनिक पैसेंजर अनाउंसमेंट और डिजिटल पैसेंजर इंफॉर्मेशन सिस्टम इस खूबसूरत ट्रेन की खूबसूरती और बढ़ाने का काम कर रहे हैं। वहीं वाईफाई और ऑन बोर्ड इंफोटेनमेंट, साथ ही हर सीट पर मोबाइल चार्जिंग के लिए एक यूएसबी पोर्ट भी दिया गया है। इससे आप इसकी सुविधाओं का अंदाजा लगा सकते हैं। दिव्यांगों के लिए व्हील चेयर की जगह और आपातकालीन चिकित्सा परिवहन के लिए स्ट्रेचर की जगह का प्रावधान इस सुपर ट्रेन में किया गया है। यात्रियों को रूट देखने के लिए डायनेमिक रूट मैप डिस्प्ले, आपातकालीन संचार सुविधाएं भी दी गई हैं। इंडोर और आउटडोर सर्विलांस सिस्टम भी इसकी विशेषताओं में से एक है। जिस प्रकार की उन्नत ट्रेन है उसी प्रकार से इसकी सुरक्षा के लिए भी उन्नत ETCSC स्तर की है, जिसमें सिग्नलिंग, स्वचालित ट्रेन संचालन और प्लेटफॉर्म स्क्रीन डोर के साथ इसे जोड़ा गया है। अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा मानकों पर आधारित इसके डिजाइन और इसका निर्माण किया गया है। साथ ही आरआरटीएस अपनी तरह की पहली प्रणाली है जिसमें 180 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ट्रेन हर 5 से 10 मिनट में उपलब्ध होगी और एक घंटे में लगभग 100 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। बता दें कि NCRTC ने एनसीआर में विभिन्न सार्वजनिक परिवहन प्रणालियों को मूल रूप से जोड़कर एक विशाल नेटवर्क बनाने की पहल की है। आरआरटीएस स्टेशनों का जहां भी संभव हो मेट्रो स्टेशनों, रेलवे स्टेशनों, बस डिपो के साथ सहज एकीकरण होगा। आरआरटीएस राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्रों में लोगों और स्थानों को करीब लाएगा और इस क्षेत्र के सतत और संतुलित विकास को सक्षम करेगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये न्यूज़, हमें कमेंट करके बताएं, साथ ही लाइक और शेयर भी करें।